हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल हिंदी कानूनी जानकारी में। आज हम बात करेंगे भारतीय संविधान के अनुच्छेद 120 के बारे में। यदि आप भारतीय संविधान से रिलेटेड पिछला वीडियो देखना चाहते हैं तो आप यहां पर क्लिक करें, यहां से आपको भारतीय संविधान का पिछला वीडियो मिल जाएगा। हम बात करते हैं भारतीय संविधान के अनुच्छेद 120 के बारे में। ये कहता है संसद में प्रयोग की जाने वाली भाषा। यदि सीधी सीधी लैंग्वेज में समझें तो संसद में केवल दो ही भाषाओं का उपयोग की जा, किया जा सकता है, एक तो है हिंदी और एक है अंग्रेजी। अंग्रेजी या हिंदी के अतिरिक्त यदि कोई व्यक्ति अन्य भाषा का प्रयोग करना चाहता है, यदि वह लोकसभा का सदस्य है तो लोकसभा के अध्यक्ष की अनुमति लेगा, और यदि वह राज्यसभा का सदस्य है तो वह राज्यसभा के सभापति की सहमति लेगा। इसके बाद ही, अनुमति लेने के बाद ही वह अपनी बात अपनी मातृभाषा में कर सकेगा। हमारा भारत यदि कहें तो भाषाओं का देश है। अब भाषाओं का देश है तो गुजरात में गुजराती चलती है, पंजाब में पंजाबी चलती है, तमिलनाडु में तमिल चलती है, और ऐसे यदि अपन देखें तो बहुत सारे ऐसे राज्य हैं जहां पर अलग-अलग भाषाओं का उपयोग किया जाता है। अब ऐसे समय में यदि हम देखें तो संसद के सदनों में बहुत सारी भाषाओं को जानने वाले, मानने वाले लोग भी रहते हैं। रहते हैं का मतलब यह है कि वो सदस्य ऐसे स्थानों से चुन करके आते हैं जो वो उनकी भाषा बोलते हैं। लेकिन यदि संसद की भाषा की बात की जाए तो संसद में केवल अंग्रेजी में या केवल हिंदी में बात की जाए, हिंदी या अंग्रेजी में दोनों की बात है, तो हिंदी में या अंग्रेजी में ही कोई बात अपनी कही जाएगी। लेकिन यदि वह अपनी मातृभाषा में, मान लेते हैं उदाहरण के लिए कि कोई गुजराती व्यक्ति है, यदि वो अपनी बात गुजराती में कहना चाहे तो उसे अनुमति लेनी पड़ेगी लोकसभा में लोकसभा के अध्यक्ष की, और राज्यसभा का यदि वो सदस्य है तो राज्यसभा में उसको राज्यसभा के सभापति की अनुमति लेनी पड़ेगी। यही बात यहाँ पर बताई गई है। समझ तो लिया हमने, लेकिन इसका एक बार हम पढ़ भी लेते हैं कि क्या लिखा हुआ है। इसमें लिखा हुआ है पॉइंट नंबर एक और पॉइंट नंबर दो, दो दोनों पॉइंट हैं, तो इसको पढ़ लेते हैं। तो पॉइंट नंबर एक, भाग सत्रह में किसी बात के होते हुए भी किंतु अनुच्छेद 348 के उपबंधों के अधीन रहते हुए संसद में कार्य हिंदी में या अंग्रेजी भाषा में किया जाएगा, परंतु यथास्थिति राज्य का सभापति, राज्यसभा का सभापति, राज्यसभा का सभापति या लोकसभा का अध्यक्ष अथवा उस रूप में कार्य करने वाला व्यक्ति किसी सदस्य को जो हिंदी में या अंग्रेजी में अपनी पर्याप्त अभिव्यक्ति नहीं कर सकता है, अपनी मातृभाषा में सदन को संबोधित करने के लिए अनुज्ञा दे सकेगा, अनुमति दे सकेगा। यानी कि यदि कोई व्यक्ति दूसरी भाषा में बोलना चाहता है तो उसे फिर अनुमति लेकर के बोलने की बात कही गई है कि फिर वो अनुमति लेकर के बोल सकता है। ये तो हो गया पॉइंट नंबर एक। यानी कि सीधी लैंग्वेज में हमने समझ लिया कि हिंदी या अंग्रेजी में ही कोई यदि अपनी बात कहना चाहे तो हिंदी या अंग्रेजी में ही कह सकता है, अन्य किसी भाषा में यदि कहना चाहे तो उसको लोकसभा का सदस्य तो लोकसभा की अनुमति लेके बोले और राज्यसभा का सदस्य तो राज्यसभा की अनुमति लेकर के बोले। अब पॉइंट नंबर दो में ये कह दिया गया है कि जब तक संसद विधि द्वारा अन्यथा उपबंधित न करे तब तक इस संविधान के प्रारंभ के पंद्रह वर्ष की अवधि के पश्चात यदि अनुच्छेद ऐसे, यह अनुच्छेद ऐसे प्रभावी होगा जिसमें या अंग्रेजी में शब्दों का उसमें लोप कर दिया गया हो, यानी कि संविधान के प्रारंभ से लेकर के संविधान के पंद्रह वर्ष जब तक व्यतीत ना हो जाएं तब तक हिंदी में और अंग्रेजी में कहा गया कि कोई व्यक्ति अपनी बात हिंदी में या अंग्रेजी में रख सकता है। कब तक? संविधान के आरंभ से पंद्रह वर्ष समाप्ति तक। लेकिन उसके बाद की यदि बात कही जाए तो उसके बाद सिर्फ हिंदी में ही कार्य करने वाली बात यहाँ पर कही गई है, यानी कि कोई भी बात संसद में हिंदी में ही कही जाएगी। पंद्रह वर्ष तक हिंदी और अंग्रेजी दोनों को अनुमति दी गई थी, लेकिन यहाँ पर यदि हम देखें तो दोनों भाषाओं के अतिरिक्त यदि कोई अन्य भाषा का प्रयोग करना चाहे तो अनुमति के द्वारा कर सकता है। तो आज की वीडियो में हमने अध्ययन किया भारतीय संविधान के अनुच्छेद 119 के बारे में, 119 नहीं 120 के बारे में। यदि आप भारतीय संविधान से रिलेटेड अगला वीडियो देखना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्लिक करें, यहाँ से आपको भारतीय संविधान का अगला वीडियो भी मिलेगा। सीआरपीसी, आईपीसी और भारतीय संविधान से रिलेटेड संपूर्ण वीडियो भी यहीं से आपको मिल जाएंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो यदि आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ये वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।